सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और हमारे नए वीडियो देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें कि अच्छाइब करें कि अच्छाइब करें कि अच्छाइब करता हूं इस वीडियो में हम बात करेंगे गुरू के तुला रासि में गोचर की अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंद अभी करिए जोतिस द्रस्टी से गुरू ताकतवर और सबसे उदार ग्रह माना जाता है गुरू को उच्छ कोटी का समझदार ग्रह भी कहा जाता है गुरू जिसे ब्रोश्पति भी कहते हैं हर परिष्थिती को विशाल द्रस्टी से देखने की किशमता रखता है गुरू की कृपा के बिना मानिवे जीवन में सकारत्मक एवं अच्छी चीजे घटित नहीं हो सकती गुरू नकारत्मकता एवं बुरी चीजों को जीवन से बाहर फैंकता है गुरू प्रत्यक राशी में पारागवन के लिए लगभग तेरा महने का समय लेता है वर्त्मान में गुरू कन्या राशी में है जो तेरे महनों का पारागवन पुरा कर 12 सितंबर 2017 को तुला राशी में गोचर करेगा तो आएये जानते हैं गुरू के गोचर का विभिन्न बारा राश्यों पर क्या प्रभाव पड़ेगा चलिए अब बात करते हैं तुला राशी के तुला राशी में इस महत्वपुन ग्रह का गोचर काफी सकरात्मक प्रिणाम लेकर आएगा ये गोचर तुला राशी के जातकों के लिए आत्मविश्वास और मौजूदा माहुल में सुधार लाने वाला है गूरू जब आपकी राशी में प्रवेश करेगा तब आप एक बार फिर सकारत्मक्ता और किसी भी काम को पूरा करने का रवया दिखाते हुए नई शुरुवात करेंगे आप अपने अतीत को पीछे भुलाकर भविश्य के और देखेंगे घटनाय जो आपके जीवन में होगी वो आपको शमश्याव से बाहर निकालने में मदद करेगी इस गोचर से जीवन के प्रति आपका द्रस्टिकों बदलने वाला है और आप छोटी-छोटी चीदों के पीछे नहीं भागेंगे इस समय आप उस्षा से बरपूर होंगे गुरू के गोचर के दौरान आपको ऐसी प्रवति से बचनी की जरूद है जिसमें आपका ध्यान पूरी तरह से खुझ पर ही कैंदरित हो किसी प्रकार काम या प्रोजेक्ट जीस पर आप कारे रथ है उससे अब आपको लाव मिल सकते हैं इस वीडियो को पुरा देखने के बाद अगर आपको कोई भी प्रस्न है या कोई भी दूईदा है तो कॉमेंट करें या डायल करें डबल फाई वन एट वन एट वन अपने मोबैल से या उपर दी गई लिंग पर क्लिक करें और हमारे जोतिशों से बात करें आप डिस्क्रिप्शन में जाके भी लिंग पर क्लिक कर सकते हैं कि अग्याइब कि अग्याइब कि कि कुम